मुंगेली भारत के 36 कर राज्य का एक महतवपूर्ण शहर है मुंगेली 36 कर का एक ऐसा जला भी है जो राज्य का पहला महिला पिधान जला है पुराने समय में मुंगेली शहर बिलासपूर जिले का एक महतवपूर्ण हिस्सा हुआ करता था परंतु एक जन्वली 2012 को 36 कर सरकार द्वारा मुंगेली शहर को जिले का दर्जा दिया गया आज के समय में मुंगेली जिला तीन तहसीलों में विभाजित है मुंगेली जिला कर सारे पड़ोसी जिलों से भी घिरा हुआ है मुंगेली के उत्तरपूर में विलासपूर जिला, दक्षन में बेमित्रा जिला पच्चिम में कवर्धा जिला तथा मध्यप्रदेश थित है चतिसकर की राजधानी नरा राइपूर से 100 किलोमेटर दूर तथा भारत की राजधानी नई दिली से 1100 किलोमेटर की दूरी पर आगर नदी के किनारे बसा हुआ है लगबग 2750 वर किलोमेटर क्षेत्र में फैले हुए मुंगेली जिले की जनसंख्या 2011 की जनगनरा के अनसार 7 लाग से उपर थी जिले की 25 प्रतिसत आबादी शहरों में निवास करती है जब की 75 प्रतिसत आबादी गाउं में रहे कर अपना जीवन यापन करती है धार्मिक तरश्टिकूंग से मुंगेली जिले में 92.4 प्रतिसत हिंदू पीन दश्मलव चार प्रतिसत मुसल्मान एक दश्मलव पाँच प्रतिशत इसाई एक दश्मलव आद प्रतिशत सीख दो दश्मलव तीस प्रतिसत अन्य धर्मों के लोग निवास करते है जिले की साक्षरता दर 74.95 प्रतिसत है इससे ये पता चलता है कि मुंगेली जिले के ज़्यादा तर लोग पड़े लिखे हैं और यहाँ पर शिक्षा संस्थानों में राज के विज्यान कॉलेज, शास के नवीन कॉलेज, मिनिमाता कॉलेज, राजीव गांधी गवनेंट कॉलेज, सुखनंदन कॉलेज, एवन सोनकर कॉलेज यहाँ की प्रमुक शिक्षा संस्थान है और यहाँ बोले जाने वाली मुख्य भाशा हिंदी और शिक्षटीसकड़ी ज्यादातर बोले जाते हैं, इतिहास पर नजर डालें तो पता चलता है मुंगेली शहर कभी रतनपूर के कल्चुरी राजवंच का ही हिस्सा हुआ करता था, हाला कि बाद में फनी नागवंची राजाओं ने इस किशित्र को कबज़ा कर लिया आज के समय में मुंगेली शहर च्छटीसकड़ के सबसे तेजी से विक्सित होने वाले शहरों में गिना जाता है कहा जाता है कि मुंगेली शहर एक सो बालीस साल पुराने राज्य की सबसे बड़ी तहसीरों में से एक है मुंगेली शहर अपने सरक मार के जड़िये बिलासपुर, राइपुर, दूर्ग जैसे कई अन्य शहरों से जुड़े हुए है जिनके जड़िये आप मुंगेली शहर तक पहुंच सकते है मुंगेली शिला अपने खूबसूरत परेटक्स थलों के लिए भी जाना जाता है साल लाखों सेलानी मुंगेली शिले की खूबसूरती को देखने आते हैं आई जानते हैं वे कौन सी परेटक्स थल है जिनके बिना मुंगेली जिले का भ्रहमन अधूरा है नंबर एक खुडिया जलाशे मुंगेली जिले की खूब सूरत परिटक स्थलों में से खेक है आपको बता दे खुडिया जलाशे अपने रिवर्ड डाम के लिए जाना जाता है जो यहां के मनहारी नदी पर बना हुआ है जो मुंगेली शिहर से लगबग 42 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है लोकप्रे पिकनिक स्पॉट है जहां स्थानों के साथ साथ आस्तास के परिटकों का भी आगमन होता है मनेहारी नदी के तक पर बसे लोर्मी की प्राची नगर पर स्थित है शिवखाट हजारों लोगों की आस्था का प्रतीक है मुंगेली जिले की इस पावन धाम में लगभग तीन सो वर्ष पुरानी शिवलिंग की प्राचीन तम मूर्ती विराजमान है हर वर्ष महाशवरात्री के मौके पर यहां साथ तिवसिय मेले का आयोजन किया जाता है जहां दूरद राच से लोग पहुँचकर इस मेले का आनंद लेते हैं शिवखाट मुंगेली शिहर से लगभग तेज किलोमीटर की दूरी पर लोर्मी तहसील में स्थत है स्वेथ गंगा मुंगेली जिले की सबसे खूब सूरत धार्मिक स्थलों में से एक है स्वेथ गंगा मुंगेली जिले का तीर्थ कहलाता है दसवी वी ज्यारवी शिताबदी के दौरान बड़ी नागंशी राजानी या श्री राम जान की मंदर और शेश को गुंबत पुल का निर्मान कराया था जो आज के समय में मुंगेली जिले का सांस्कृतिक महत्व का तीर थे मुंगेली शहर से लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर किसवा नाला के पास स्थित है इन सभी परिटक्स थलों के अलावा आप कहीं अन्य परिटक्स थलों का भ्रह्मन कर सकते हैं जिसमें हती खला मंदर मोटीपुरा खाट सत्यनारायन मंदर अचानक मार एवन यहां के अन्य प्रमुक दर्शनी स्थल है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं जे हिंद जे भारत धन्यवाद